जिव शंकर के कथा कहूं चर्णन करूं प्रणाव भूली नाथ दीनों बाहे सारी कथा को ग्याव कथा कहूं शंकर की पावन बरसाते प्रभुदया का सावन सारे फ़लों को देने बाले जटा जूट शंकर है निराले भूले बाबा भूले भाले महादेव मेरे डमरुवाले ओ भर नाथ जटा धर शंकर दाता मेरे नाथ प्रणपर प्रले के दाता शिव मेरे देवा बड़े महाद जो भी मन से पूजता कर देते कल्याण गल सोहे सरपों की माला भूले नाथ का रूप निराना बर फाने बाबा दातारी रूप मेरे दातार का लागे अप्रमपार मही बाबो ने बात के पाया ना कोई पार नाथ त्रिलो की पी सब माया देवो ने कोई पार ना पाया कोई कही ही शुन्य से जनमे कोई कही ही प्रम पी आया नारद ने इने स्वयम बताया जनम कथा का भेद ना पाया सकन लोक ने ध्यान लगाया माया का किंतु नसार बताया संत मुनी सब करते हैं चर्णन में प्रणाब सारी फल पा जाते हैं होता है कल्यान सोमनाथ सोमेश्वर स्वामी बैजनाथ में बसते स्वामी बार है जो तिर निंग कहाएं शक्ति से शिव ने है बनाएं धाम अनेटो शिव के प्यारें सकन लोक में सब से न्यारें हर धाबो बे शिव के शक्ति भन से कर लो शिव की भक्ति भक्ति का सद मार्ग है शिव के सारे धाब सीव तयार प्याग की प्रेम की है पहचाब एक ब्राम्भन की कथा सुनाओं तुमको सारा हाल सुनाओं सोमवार को शिव को मनाताओं मैं चिशर्ण में उनको लाताओं शिव भी देखते उसकी भक्ति दीथी उसको ध्यान की शक्ति फन सारे वो शिव से पाताओं मत वो प्यारा शिव का कहाताओं मंदिर में पूझा करता शिव को जाए मनाई बना पुचारी मंदिर का सीवक वो कहनाई नगर निवासी मन में आया मिन के पुजारी उसे बनाया सुभा शाम वो मंदिर खोले जैशिव शंकरमन से बोले सोमवार के व्रत को धारे शिव को मनाई मन से पुकारे नगर में अच्छा नाम था उसका शिव ने दी पहचान उसे शिव के ही गुणगाई जब तब सयम मन रखे नित ही शिव को मनाई मंदिर का सब भार समभाले भक्ति करे सब देखे भाले एक दिवस तब ऐसा आया मंदिर में शंकट था चाया एक चोर मंदिर में आया देर रात में अवसर पाया दबे पाव वो घुस गया अंदर आप वसा था मन के भीतर शिव के प्रतिमालो उठा तुरत गया वो भाग आहट सुनके तब ही सुनो गया पुजारी डाग चोर को देखा पीछे भागा लेकिन उसके हाथ न लागा चोर चोर चिलनाता जाए लगर निवा से जाग न पाए ठक के पुजारी मंदिर आया बेचारा खुद पे पच्छताया लगा उसे था दुख बड़ा भारी किसमत जैसे गई हो बारी माया भोले रात की जाने भोले नात पन्नित मन में सोच रहा कौन सभाले वात सारे निवासी तब वहा आये सुभावो प्रतिमा को ना पाये देने लगे ब्रामण को उला ले भूसते उसको देते तारे देता पुजारी सबको सफाई बात न कुछ भी समझना आई रोता था देते वो हवाला दुख उसका न किसीने टाला बात न कोई मान ता बढ़ने लगा विवाद सबनी उसको चोर कहा करता वो फर्याद देखो कैसा पाप थचाया उसको ही तब चोर बताया मंदिर से फिर उसको निकाला रोर मुसीबत में था डाला रोजगार सब उसका चूटा क्यों करदा मन खुशी का चूटा चरणों भी वो गिर गया शिव के लेकिन उच भी छुपाना शिव से रो रो कर वो कहता था हुमा ये कैसा का दास आपका था सुनो खोया क्यों समान सपने में तब शंकर आए देख पुजारी था हर शाय बोले भोले राह निकानो देखी सहारा मुझको समानो शंकर उसको देते दिलासा मन में जागी नहीं थी आशा पूरी रात वो नाम धियाए देखो प्रभु माया क्या रचाई रात भर सोया नहीं चिंता लेकर आस लगता था जैसे उसको शिव बैठे हो पास नया सवेरा जागा आया शिव ने था माया को रचाया एक कोड़ी तब मंदिर आए शिल की प्रतिमा साथ विराए रोता था वो था चिल्लाए दर्ग है क्या कुछ समझ ना आए लोगों को होती है रानी इसके पीछी क्या है कहारी नगर निवासी पूछते कुई क्या बोलो बात किस करण तुम रो रहे क्यूं कर प्रतिमा हाँ क्रतिमा को जब देखा भाला सबने तब उसको पहचाना तब जाने है इसने चुराई सजा है शायद तब ही पाई गोड़ी ने तब राज बताया प्रतिमा चुराई सब था सुनाया सुनके कथा सब प्रोध में आई लेकिन वो खुद पेपचताए अपनी भूल को मानता किया पाप का काज शिवनी को ही बना दिया सही किया मेरे साथ सबने तब पंडित को बुलाया घटना को तब उनको बताया पंडित जाना शिव की मारा ने मानिका दाग भिटाया शमा मांगते नगर निवासी भूल समझ तब सब को आती चोर भी शिव की शरण में आया प्रतिमा को तब सबने बिठाया प्रतिमा फिर से आ गई लोटा सब संवाल हर शोया ब्रामण तब ही रखा थशिव ने मानि चोर ने तब थी अरजि लगाई फिर से काया सुन्दर पाई उसका सारा कोड मिटाई मन बदला था वो हर साया शिव की महिमा को पहचाना शक्ति शिव की वो था माना चरडों पे तब शीष नबाया शिव की इश को सदा हिगाया शिव किरपा ऐसी बरसी हो गए सारे का ब्राम हडली और चोर ने पाया निच सम्मान तुम भी शिव महिमा को गालों जीवन अपना सपन बना लों बनवान चित फल शिव से पाओ शिव शंकर है भूले भाले सारे सुख ये देने वाले धन्यश वैभव शुभवर देते मनों काम ला पूरी करते शिव महिमा सुख दाइनी करती भव से पार बंगल कारी नाम है करता सदा उपकार हर हर बंबं ओम नमस्षिवार सभी शिव भक्तों को पावन श्रावन मास की बहुत बहुत बधाई हो भक्तों वेद पुराणों के अनुसार श्रावन मास भगवान पूले शंकर को अत्यंत पिय होता है क्योंकि इस माह में शिव भक्त कामणी गंगोत्री गोमुक हर द्वार आते हैं तथा पवित्र कंगा जल्न कावन में भरकर भोले नाथ को अर्वित करती हैं इस माह में शिव मंदिरों की शोभा देखने वाली होती है भक्तों दो आईए आज मैं आपको पावन पवित्र कामण गाथा संगीत मैं रूप में सुनाने जा रहा हैं तो एक बार बड़े फ्रेम से बोलिए बुले शंकर भग्वान की आओ भग्तों शिव के गाथा सुना सावन में क्यों कावड लाते सावन में क्यों कावड लाते भग्तों तुम्हें बताओं आओ भग्तों शिव के गाथा सुना आओ भग्तों शिव के गाथा सुना गाथां रावन और उसकी शिव भग्ती से संबन्दित है भग्तों तो भग्तों शिव का सुमिरन करते हुई आईये सुनते हैं पावन पवित्र गावण गाथ रावन भगवान शिव का अनन्य भक्त था उसके मन में परमिच्छा थी कि वो भगवान शिव को सदा सदा के लिए लंगा में ले जाए इस हेतू उसने भगवान शिव की घंगोर तपस्या कि और यहां तक की उसने एक एकर अपने नोशीष भगवान के चर्णों में समर्मित कर दिये थे इस पर भगवान शिव प्रकट हुए और रावन ने उन्हें वर्दान सवरू सदा सदा के लिए लंगा में बसने का अनुरोध किया और प्रभु ने ये सुईकार भी कर लिया आगे क्या होता है आईए सुनते हैं बोला रावन शंभू स्वामी आप दानियों के दानी मेरी भक्ती को मान दीजे भोले ये वर्दान दीजे मेरे संग लंका को चलिये और सदा को वहाँ पर रहिये जीवन भर दर्शन करूंगा किर्पा से जोली मैं भरूंगा शिव जी फिर वर्दान दीने हो शिव जी फिर वर्दान दीने तुम्रे संग मैं जाऊं आओ भक्तों गाता शिव के सुनाँ आओ भक्तों शिव के गाता सुनाँ शिवजी ने अपना सुरूप पावन शिवलिंग का बना लिया भक्तू और सुयम साक्षाद उसमें समा दे परन्तु उन्होंने रावण को इस हेती एक शर्त भी बताई कि यहां कैलाश से तेरी लंका तक यह शिवलिंग तेरे कांथों पर ही रहेगा और इसे लंका में ही भूमी पर रखना ताकि यह वही स्थापित हो सके धान रहे रावण यदि यह शिवलिंग मार्ग में बीच में कहीं भी रखा गया तो यह वहीं स्थापित हो जाएगा और तू इसे लंका नहीं ले जा पाएगा भतों रावण ने ये शर्त सहर सुईकार कर ली और शिवलिंग को अपने काने पर धर आकाश मार्ग से लंका की ओर चल पड़ा इधर देवी देवता चिन्तित हो गए और भगवान श्री हरी विश्णू के पास आए और बोले हे भगवन यदि भगवान शिवलिंग को ले करके जाएगा कुछ कीजिए श्री नारायन कुछ कीजिए रावण मन ही मन हरशाए शिवलिंग को ले करके जाए विश्णू बालक रूप बनाए तिर अपनी माया फैलाए लगुशंका रावण को आई माया अपना थेल रचाई उस पर तो दबाव था पड़ता रावण करता तो क्या करता रावण भूमी उतर के सोचे हो रावण भूमी उतर के सोचे जाऊ तो कहा जाऊ आओ भगतों गाथा शिव की सुनाओ आओ भगतों शिव की गाथा सुनाओ शिवलिंग कांधे पर उठाए रावण लगुशंका के दबाव से भारी परेशानी छेल रहा था वकतों सोच रहा था जाऊ तो जाऊ कहां करूं तो करूं क्या के तभी बालक बने श्रीहरी विश्नु उनके सन्मुखा गए रावण ने बालक का नाम पूछा तो उन्होंने अपना नाम बैजू बताया रावण ने बालक से आग रहे किया कि वो थोड़ी देर के लिए ये शिवलिंग अपने हाथों में धारन कर ले वो लगुशंका से निव्रित पर स्नान करके शीग्र ही वापस आएगा परन्तु यह आश्वासंगी लिया के जब तक वो वापस ना आए शिवलिंग को वो बालक भूमी पर न रखते श्री हरी भक्तों यही तो चाहते थे रावण के जाते ही उन्होंने क्या माया रचाई आएए ये पावन कथा सुनते हैं रावन लगुशंका को जाए बालक को शिवलिंग पकड़ाए निवरित हो करके मैं आओं शिवलिंग को वापस ले जाओं विश्नु हरी ने केल रचाया शिवलिंग को भूमी धरवाया शिवलिंग वैस्था पित कीना खुद को अंतर ध्यान ठकीना रावन भूमी शिवलिंग देखा आओं रावन भूमी शिवलिंग देखा सोचा मैं मर जाओं आओ भगतों शिव की गाथा सुनाओं रावन जब लगुशंका से निव्रित होकर स्नान करके वापस आता है तो क्या देखता है कि वो पालक अंतरधान हो चुका है और शिवलिंग भूमी पर स्थापित हो गया उसके फ्राण उसके कंठ में आगे भगतों विक शिप्तओं की तरहे शिवलिंग को उठाने का प्रयास कर रहा है परंत भगवान शिव की शर्ट अनुसार शिवलिंग वहीं स्थापित हो चुखा खबर उसके मन में एक उपाय अया वो कावण में जल भर-भर कर लाता और शिव जी को सनान कराता सनान कराते कराते भगवान शिव के स्क्रोथ आरती चालीसा और मंत्र का जाब करता रहता सोचता भगवान शिव एक बार फिर प्रसन्न हो जाएंगे और उसके संग लंका को चले जाएंगे परन्तु शिव की लिदा को भगवान शिव ही जाने भगवान शिव ने दर्शन दिये और रावन को समझाया कि हे रावन अब ये शिवलिंग कहीं नहीं जाएगा यहीं स्थाफित हो जाएगा चिरकाल तक मेरे भक्त कावण लाला कर इस शिवलिंग पर चणाएंगे और पुन्न फल प्राप्त करेंगे आज से इस पावन स्थान का नाम बैजना धाम होगा और श्रावन मास में जो कावणी है यहाँ पवित्र कावण में गंगा जल घर मुझे अरपित करेंगे जीवन परियंत मेरी कृपा उन कावणियों को राप्त होती रहेगी रावन का वर भर भर लाए शिवलिंग को नहलाता जाए शिव के स्रोत मंत को गाए शिव के नाम की अलक जगाए शिव जी ने दर्शन दिख लाया रावन को था तिर समझाया शिवलिंग अब ना जा पाएगा मेरा धाम ये कहलाएगा आज से बैजनात मैं इसका पावन नाम धराओं आओ भगतों शिव के गाता सुनाओं आओ भगतों शिव के गाता सुनाओं तब से भगतों शिव भगत कामणिये श्रामण मास में पवित्र कामण में गंगा जल भरभर कर लाते हैं और पवित्र शिवलिंग को नहलाते हैं भांग, धतूरा, बेलपत, अक्षक, चंदन, दूर, तही और घृत से शिवलिंग का अभिशेकर भगवान भोले नात की परम क्रिपा को प्राप्त करते हैं तो आप भी यदि भगवान शिव की क्रिपा को प्राप्त करना चाहते हैं तो जीवन में एक बार कामण धर कर अवश्य लाइएगा और शिवलिंग को गंगा स्नान करवाईएगा आप सभी को भगवान शंकर की अनुपंक्रिपा अवश्य प्राप्त होगी तो एक बार फिर बड़ी श्रधा और फ्रेम से मेरे साथ बोले बोले शंकर भगवान की शिव की किरपा पाना चाहो कावण एक बार लाओ गंगा जल से खिर नहलाओ बेल धदूरा भांग चड़ाओ दूद दही और पुश्प चड़ाओ गी से लेपन भी करवाओ चैद से अविशेक करवाओ भगतों चंदन किलक लगाओ शिव के चरणों में में भगतों बारी बारी जाओं आओ भगतों गाथा शिव की सुनों आओ भगतों शिव की गाथा सुनों